नमस्ते, मैं हूं आपकी pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे sinarest tablet के बारे में। Sinarest tablet ये एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है। ये सेंटोर फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाई जाती है। इसका सॉल्ट कॉम्पोजिशन है दो मिलीग्राम क्लोरफेनिरामिन मैलिएट, पाँच सौ मिलीग्राम पैरासीटामोल और दस मिलीग्राम मिलीग्राम फेनिलेफ्रिन। वैसे sinarest दवा आपको आसानी से मेडिकल स्टोर्स में मिल जाएगी, लेकिन अगर ये अवेलेबल नहीं है तो आप Nasoclear cold tablet, flu cold tablet, Wikoryl tablet, की रेस्ट, कोजोम एम एस आर या फिर फेब्रे फेब्रेक्स प्लस टैबलेट भी ले सकते हैं। Sinarest new tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल सामान्य सर्दी के लक्षण के इलाज के लिए किया जाता है। ये सिर दर्द, गले में खराश, नाक बहना, मांसपेशियों में दर्द और बुखार जैसे लक्षणों में राहत देता है। Sinarest new tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जो आम तौर जो आम सर्दी के लक्षण जैसे कि बंद नाक, बहती नाक, आंखों से पानी, छींकना और भरापन से प्रभावी रूप से राहत देता है। ये गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को बाहर निकलना आसान हो जाता है। इससे हवा को अंदर और बाहर आने में भी आसानी होती है। ये ब्लड वेसल्स को सिकोड़ता है और तेज़ी से राहत प्रदान करता है। Sinarest new tablet आमतौर पर कुछ ही मिनटों में काम करना शुरू कर देती है और प्रभाव इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार ही लें। Sinarest new tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। डोज और ड्यूरेशन आपकी स्थिति और गंभीरता पर निर्भर करेगी। अब हम जानते हैं sinarest tablet के side effects के बारे में। अधिकांश side effects के लिए किसी मेडिकल हेल्प की आवश्यकता नहीं होती है और जैसे जैसे आपका शरीर दवा से एडजस्ट होता है वैसे वैसे side effects गायब हो जाते हैं। यदि वे बने रहते या फिर यदि आप उनके बारे में चिंतित हो तो अपने डॉक्टर से डिस्कस करें। इस दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि मतली, उल्टी, नींद आना, चक्कर आना, सिर दर्द या फिर एलर्जिक रिएक्शन होना। यदि इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट समय के साथ हल नहीं होता है और बदतर हो जाता है तो आपको अपने डॉक्टर डॉक्टर को बताना चाहिए। आपके डॉक्टर side effects को रोकने या फिर कम करने के तरीके सुझा सकते हैं। दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको कोई और मेडिकल कंडीशन या फिर डिसऑर्डर है। ये सुनिश्चित करने के लिए कि ये सुरक्षित है, आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं। अगर आपको लीवर या फिर किडनी की कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा के साथ इलाज के दौरान शराब के सेवन से बचें, क्योंकि इससे कुछ side effects की संभावना बढ़ सकती है। Sinarest new tablet को स्तनपान के दौरान इस्तेमाल करना संभवतः सुरक्षित है। सीमित मानव डेटा से पता चलता है कि दवा बच्चे के लिए किसी भी महत्वपूर्ण जोखिम का कारण नहीं बनती है। Sinarest new tablet के इस्तेमाल से आपको चक्कर आना, नींद आना या फिर फोकस में कमी जैसी समस्याएं हो सकती है। ये लक्षण होने पर वाहन ना चलाएं या फिर कोई भी ऐसा काम ना करें जिसमें आपको कंसंट्रेशन की ज़रूरत हो।
sinarest tablet के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जानने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल pharmacist Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए अब हम जानते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में। Sinarest new tablet तीन दवाओं का मिश्रण होता है, क्लोरफेनिरामीन, पैरासीटामोल और फिनाइलेफ्रिन, जो सामान्य सर्दी के लक्षणों को राहत दिलाता है। क्लोरफेनि क्लोरफेनिरामीन एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षण जैसे कि नाक बहना, आँख से पानी बहना और छींक आने की स्थिति में आराम पहुंचाता है। पैरासीटामोल एक एनाल्जेसिक है जो यानी कि दर्द विनाशक है और ज्वारनाशक है, यानी कि बुखार कम करने वाली दवा है। ये मस्तिष्क में कुछ केमिकल मैसेंजर्स की रिलीज़ को रोकता है जो दर्द और बुखार के लिए जिम्मेदार होते हैं। फिनाइलेफ्रिन एक नेज़ल डीकंजेसेंट है जो छोटी रक्त वाहि वाहिकाओं को संकुचित करता है, जिससे नाक में जमाव या फिर जकड़न से राहत मिलती है। तो ये होगी जानकारी sinarest new tablet के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप स्किन शाइन क्रीम के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.